नमस्कार, स्वागत है आप सभी का the history YouTube channel में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे दिल्ली सल्तनत के समय साहित्य के विषय पर। दिल्ली सल्तनत कालीन साहित्य पर एक वीडियो और आपको M A history second sem की प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, लेकिन इस वीडियो का उद्देश्य है जहां पर हमने अपने पिछले वीडियो में चीज़ों को आसान भाषा में और कम फैक्ट्स के साथ में समझा था, इस वीडियो में हम उसे डिटेल से समझना चाहते हैं। दोस्तों, कुछ विद्वानों ने दिल्ली सल्तनत को साहित्यिक प्रगति से रहित बताया है और कुछ अन्य विद्वानों ने उस समय की साहित्यिक प्रगति की बहुत प्रशंसा की है, परंतु अधिकांशतया यह स्वीकार किया जाता है कि यह समय साहित्यिक दृष्टि से मध्यम था। उस समय में फारसी और हम बात करें जो फारसी और संस्कृत भाषा के अतिरिक्त हिंदू, उर्दू और प्रायः सभी प्रांतीय भाषाओं में ग्रंथ लिखे गए। दिल्ली के विभिन्न सुल्तानों और स्वतंत्र प्रांतीय राजाओं ने विद्वानों को आश्रय दिया, जिसके फलस्वरूप धार्मिक और ऐतिहासिक ग्रंथों के अतिरिक्त अन्य विषयों पर भी ग्रंथों की रचना हुई। काव्य, गद्य, पद्य, नाटक आदि सभी प्रकार की पुस्तकों की रचना हुई। अतएव यह नहीं माना जा सकता कि उस समय में साहित्यिक प्रगति नहीं हुई थी, परंतु फारसी साहित्य का मुख्य दोष यह था कि उस पर धार्मिक कट्टरता का प्रभाव हमें अधिक देखने को मिलता है और संस्कृत साहित्य में यह दोष था कि उसमें मूल ग्रंथ नहीं लिखे गए, बल्कि अधिकांश पुस्तकें प्राचीन ग्रंथों की पुनरावृत्ति, टीकाएँ अथवा प्राचीन गाथाओं का आधार लेकर लिखी गई थी। इस कारण इस युग की मुख्य विशेषता विभिन्न प्रादेशिक भाषाओं के निर्माण का आधार तैयार करना था। हिंदी, उर्दू, राजस्थानी, पंजाबी आदि सभी प्रादेशिक भाषाओं को साहित्यिक भाषा का स्थान ग्रहण करने में समय तो बहुत लगा, परंतु उस समय भी किसी न किसी रूप में आरंभ हो गई। इसमें मुख्य योगदान भक्ति मार्ग के समर्थक संतों का रहा था। तो अब हम यहाँ पर अलग-अलग भाषाओं के साहित्य को देखेंगे, क्योंकि हमने पुराने वीडियो में, पिछले वीडियो में मुख्य रूप से फारसी साहित्य पर ज़्यादा फोकस किया था, क्योंकि सल्तनत काल में फारसी जो राजा होते थे, सुल्तान होते थे, उनकी राजभाषा होती थी, इसलिए फारसी और उसके ग्रंथों का ज़्यादा महत्व था। लेकिन हम इस वीडियो में न केवल फारसी बल्कि अन्य भाषाओं के ग्रंथों को भी नज़दीक से देखेंगे। पहले फारसी साहित्य देखते हैं। तुर्की सुल्तान फारसी साहित्य में रुचि रखते थे। महमूद गजनवी के समय में अलबरूनी भारत आया था। वह एक महान विद्वान था जिसने संस्कृत का भी अध्ययन किया। हमें ग्यारहवीं सदी के भारत के बारे में जानने की मूल्यवान सामग्री उसके विवरण से प्राप्त होती है। दिल्ली सल्तनत के सुल्तानों ने भी विभिन्न विद्वानों को राज्याश्रय प्रदान करके फारसी साहित्य की प्रगति में योगदान दिया था।
इल्तुतमिश के समय में नासिरी, अबू बक्र बिन मोहम्मद रूहानी, ताजुद्दीन दबीर और नूरुद्दीन मोहम्मद मुख्य विद्वान थे। नूरुद्दीन ने लुआब उल अल्बाब को लिखा था। यहाँ पर आपको इनके लेखक और इनके रचनाओं के बारे में एक तालिका बनानी है ताकि आप चीज़ों को ज़्यादा ठीक तरीके से ध्यान रख पाएँ। सुल्तान बलबन और अलाउद्दीन खिलजी के समय में मंगोलों के आक्रमण से भयभीत अनेक विदेशी मुसलमान विद्वान भारत भागकर आए, जिसके कारण दिल्ली फारसी साहित्य का एक मुख्य केंद्र बन गया। बलबन का पुत्र मोहम्मद विद्वानों का संरक्षक था और उसने अपने समय के महान विद्वान खुसरो तथा मीर हसन दहलवी को संरक्षण प्रदान किया था। अमीर खुसरो ने अपनी कविताओं में हिंदी शब्दों का प्रयोग प्रारंभ किया। फारसी कविताओं में उसे श्रेष्ठतम स्थान प्रदान किया गया है। उसके मुख्य ग्रंथों में खजाए नुलू फुतुह, तुगलकनामा और तारीख अलाई माने गए हैं। मोहम्मद तुगलक के समय में बदरुद्दीन मोहम्मद फारसी का श्रेष्ठ कवि था। इतिहासकार इसामी भी उसका समकालीन विद्वान था। फिरोज शाह तुगलक ने स्वयं की आत्मकथा लिखी थी तथा इतिहासकार वर्नी और अफीफ उसके संरक्षण में थे। लोधी शासकों ने भी विद्वानों को संरक्षण दिया। सिकंदर लोधी स्वयं कविता लिखता था। रफ़ीउद्दीन सिराजी, शेख अब्दुल्ला, शेख अजीजुल्लाह और शेख जमालुद्दीन उस समय के मुख्य विद्वान थे। विभिन्न प्रांतीय राज्यों में भी अनेक विद्वान हुए, जैसे सिंध में सैयद मोइन उल हक, बिहार में इब्राहिम फारूकी, गुजरात में फजलुल्लाह जैनुल आबदीन आदि। बहमनी शासकों में से ताजुद्दीन फिरोज शाह ने वहाँ के मंत्रियों में से महमूद गवा का नाम भी विद्वानों में माना गया है। इतिहासकारों में अलबरूनी, ता, ताजुल मसारी का लेखक हसन निज़ामी, तबक़ात नासिरी का लेखक मिनहाज सिराज, तारीख़ फ़िरोज़ शाही एवं फतवा जहांदरी का लेखक ज़ियाउद्दीन बरनी, तारीख़ ए फ़िरोज़ शाही का लेखक शम्स सिराज अफ़ीफ़, तारीख़ ए मुबारक शाही का लेखक याहिया बिन सरहिंदी और फुतूह उस सललीत का लेखक ख्वाजा अबू मलिक इसामी मुख्य माने गए हैं। यहाँ पर ये चीज़ें आपको सामान्य लगेंगी, लेकिन नेट जेआरएफ जैसे तैयारी करने वाले कोई विद्यार्थी अगर इस पेज को देखेगा तो उसे बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट लगेगा, क्योंकि यहाँ पर जितनी भी ये रचनाएँ लिखी गई हैं ये सभी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और अक्सर पूछी जाती हैं, इसलिए इन्हें ध्यान से देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इस युग में संस्कृत के कुछ ग्रंथ का भी फारसी में अनुवाद किया गया था। अब इसके बाद में हम संस्कृत साहित्य को देखते हैं, क्योंकि इस समय पर हिंदी और क्षेत्रीय भाषाओं का विकास प्रारंभ हुआ था, ना कि चरम स्तर पर था, इसलिए संस्कृत अभी भी जीवित थी और संस्कृत में ग्रंथ अभी भी लिखे जा रहे थे। इसलिए हम संस्कृत साहित्य को देखते हैं। संस्कृत साहित्य को हिंदू शासकों, मुख्यतः विजयनगर, वारंगल और गुजरात के शासकों से संरक्षण प्राप्त हुआ। संस्कृत में काव्य, नाटक, दर्शन, टीकाएँ आदि सभी कुछ लिखा गया। रचनाओं की दृष्टि से संस्कृत साहित्य में अभाव न रहा, परंतु इस युग के ग्रंथों में मौलिकता का अभाव रहा। हम्मीर देव, कुंभकर्ण, प्रताप रुद्रदेव, वसंतराज, बेम भूसाल, कात्यवेम, विरूपाक्ष नरसिंह, कृष्णदेवराय भूसाल आदि ऐसे अनेक शासक हुए जिन्होंने संस्कृत साहित्य का पोषण किया। प्रताप रुद्रदेव के दरबार में विद्वान अगस्त्य ने प्रताप रुद्रदेव, यशोभूषण, कृष्ण चरित्र आदि ग्रंथों की रचना की। विद्या चक्रवर्तिन तृतीय ने वीर बल्लाल तृतीय के संरक्षण में रुक्मणी कल्याण लिखा और माधव ने विजयनगर के शासक विरूपाक्ष के संरक्षण में नरकासुर विजय की रचना की। बामन भट्ट वाण ने काव्य, नाटक, चरित्र, संदेश आदि विभिन्न प्रकार की रचनाएं की और वह एक महान विद्वान माना गया। अन्य विद्वान विद्यापति दुर्गा भक्ति तरंगिणी और अन्य ग्रंथों की रचना की। विद्यारण्य ने शंकर विजय लिखा। कृष्णदेवराय के दरबारी कवि दिवाकर ने अनेक ग्रंथ लिखे और कीर्तिराज तथा श्रीवर जैसे विद्वानों ने भी अपनी रचनाएं लिखी। जैन विद्वान नयनचंद्र ने संस्कृत में हम्मीर काव्य लिखा। विजयनगर के सम्राट विरूपाक्ष ने स्वयं नारायण विलास और कृष्णदेवराय ने जाम्बवती कल्याण तथा अन्य कई पुस्तकें लिखी। रामानुज ने ब्रह्मसूत्रों पर टीकाएं लिखी। पार्थ सारथी ने कर्म मीमांसा पर ग्रंथ लिखे तथा जयदेव ने गीत गोविंद, जयसिंह सूरी ने हम्मीर मदमर्दन और गंगाधर ने गंगादास प्रताप विलास लिखा। कल्हण द्वारा राजतरंगिणी जो कि कश्मीर के इतिहास को चित्रित करता है और जोन राजा तथा श्रीवर ने उस इतिहास को अपनी रचनाओं द्वितीय और तृतीय राजतरंगिणी द्वारा पूर्ण किया। हिंदुओं के प्रसिद्ध कानूनी ग्रंथ मिताक्षर की रचना विज्ञानेश्वर ने की और ज्योतिष के महान विद्वान भास्कराचार्य भी इस युग में हुए। इसके अतिरिक्त अनेक अन्य संस्कृत ग्रंथों की भी रचना हुई जो यह सिद्ध करते हैं कि सुल्तानों का संरक्षण न मिलने पर भी हिंदू विद्वान अपने साहित्य को धनवान बनाने में प्रयत्नशील रहे थे। इसके बाद में हम उर्दू, हिंदी और अन्य प्रादेशिक भाषाओं को देखते हैं जिनका विकास एक हज़ार ईस्वी के आसपास से प्रारंभ हो गया था और अब इनके विकास की शुरुआत हो रही थी। हालांकि अभी इनका विकास चरम अवस्था में नहीं था। हिंदी, उर्दू और अन्य प्रादेशिक भाषाओं के साहित्य के निर्माण का, का आधार इस युग में बना। पश्चिमी उत्तर प्रदेश के खड़ी में खड़ी बोली और ब्रजभाषा हिंदी के निर्माण का आधार बनी। कवि चंद्रदाई का पृथ्वीराज रासो, सारंगधर का हम्मीर काव्य, जगनिक का अल्लाह का अल्लाह खंड आदि इस भाषा में लिखे गए ग्रंथ थे। उर्दू जो पहले हिंदवी के नाम से पुकारी गई, इसी से इसी समय में उत्पन्न हुई, यद्यपि उसका विकास इस युग में नहीं हुआ। अमीर खुसरो एक ऐसे विद्वान थे जिन्हें हिंदी और उर्दू दोनों का ही महान कवि माना गया है। मैथिली साहित्य के विकास में विद्यापति ठाकुर ने बड़ा सहयोग दिया, जो हिंदी, मैथिली और संस्कृत के अच्छे विद्वान थे।
मैथिली भाषा जो है वो पश्चिम बंगाल और बिहार के कुछ क्षेत्रों में बोली जाती है। इसके अतिरिक्त भक्ति मार्ग के संतों और प्रचारकों ने विभिन्न प्रादेशिक भाषाओं के निर्माण में सहयोग दिया। अवधी, राजस्थानी, सिंधी, पंजाबी, गुजराती, मराठी, बांग्ला, उड़िया, तमिल, कन्नड़, तेलुगु, मलयालम आदि प्रायः सभी भाषाओं का किसी न किसी मात्रा में विकास हुआ। इसी प्रकार साहित्यिक प्रगति की दृष्टि से यह युग अभावग्रस्त नहीं था, बल्कि दो प्रकार से महत्वपूर्ण प्रभाव महत्वपूर्ण था। प्रथम, मुसलमानों के आने से ऐतिहासिक ग्रंथों की रचना आरंभ हुई, जिसकी ओर हिंदुओं ने कोई ध्यान नहीं दिया था। और द्वितीय, विभिन्न प्रादेशिक भाषाओं का आधार यहाँ पर निर्मित होता है। तो कुल मिलाकर ये कहा जा सकता है कि सल्तनत काल में भी साहित्य अपनी सृजन की पराकाष्ठा पर था और सभी अपने अपने प्रयासों से, चाहे राजा के संरक्षण में या फिर लेखक स्वयं अपने निजी प्रयासों से साहित्य को जगमगा रहा था। तो इस प्रकार हमने समझने का प्रयास किया सल्तनत काल में साहित्य कैसा था। और भी जुड़े बहुत सारे वीडियोस आप M.A. की अलग-अलग प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। फिर मिलेंगे अपने किसी और वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।